आज हम सब सीखेंगे आलू का पराठा बनाना। मुझे बहुत सारा क्वेश्चन आता है कि आलू का पराठा इजी तरीके से बनाना बताइए। तो चलिए वही देखते हैं आलू का पराठा बनाने का वीडियो। हेलो फ्रेंड, मैं प्रियंका PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया था मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देकर मेरा वीडियो देखने के लिए, क्योंकि आप लोग इतना मुझे प्यार और सपोर्ट नहीं देते तो मेरे तक, मेरे लिए यहाँ तक पहुँचना मुश्किल ही नहीं, बिल्कुल नामुमकिन था। जो है आप लोग के प्यार और सपोर्ट की वजह से है। तो चलिए आज देखते हैं आलू का पराठा हम कैसे बना सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। जिन लोगों को आलू का पराठा बनाना नहीं आता है, आलू का पराठा फूलता नहीं है, क्रंची और क्रिस्पी नहीं बनता है, वो सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं। तो इसके लिए आपको सरसों का तेल डालना है और डालना है जीरा। जीरा जैसे ही चटक जाएगा डालेंगे प्याज। प्याज को कांदा भी बोलते हैं। इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। उसके बाद डाल देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का आपको कूटा हुआ दरदरा। आप इसे कूट सकते हैं या सिलबट्टे पे पीस सकते हैं या मिक्सी में भी पीस सकते हैं। तो आप दरदरा डालिएगा तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसको भी हल्का सा भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। ज़्यादा नहीं तब तक भुनना है जब तक इसका कच्चा पना निकल जाए। और आलू का पराठा बनाना बहुत ही आसान है। अगर एक बार इस तरीके से अगर आप बना लिया तो हंड्रेड परसेंट आप इसी तरीके से बनाइएगा। सूखे मसाले में डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच भर के गरम मसाला और थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। और हल्का सा मिक्स करने के बाद इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे पका लेंगे ताकि मसाला जो है हमारा बहुत ही अच्छे से भुन जाए। तो आप कहिएगा कि पानी क्यों ऐड की है प्रियंका? तो पानी हम इसलिए ऐड किए हैं कि मसाला जो है जले नहीं और बहुत ही अच्छे से भुन जाए। पानी ऐड करने से ना मसाला बहुत ही अच्छे से भुनता है। उसके बाद आपको गरम मसाला और लाल मिर्च का पाउडर डाल के सबको मिक्स कर देना है और इसको भून लेंगे हल्का सा तेल रिलीज़ होने तक। और आलू का पराठा बनाना इतना आसान है ना कि ये वीडियो देखने के बाद आप कहिएगा ही नहीं कि आपको आलू का पराठा बनाने नहीं आता है। आप कहिएगा कि नहीं, हम आलू का पराठा बना सकते हैं। अगर आप पहली बार आलू का पराठा बना रहे हैं, रोटी बनाने नहीं आता तो भी आप ये आलू का पराठा बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो में आगे तक बने रहिएगा। इसके लिए आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद भी इसको मिक्स कर लेना है। नमक डालने के बाद जैसे ही आप देखिएगा, नमक डालने के बाद जो हमारा मसाला होता है वो हल्का सा आपको लिक्विड ही दिखेगा और जैसे जैसे मसाला भुनते जाएगा ना, बिल्कुल ड्राई होते जाएगा। जैसे ही मसाला हल्का ड्राई हो जाएगा फिर डाल देंगे आलू जो उबाल के हम रखे थे। आलू उबालना हर वीडियो में आपको बता चुके हैं, इसलिए इस वीडियो में नहीं बताएँ कि आलू कैसे उबाला जाता है। आलू को उबाल के छील के मैश कर लिए थे मैशर से, उसके बाद आपको इस आलू के जो मसाला है ना उसमें आपको भून लेना है। इसे भुनेंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, ताकि जो है आलू में सारा मसाला का फ्लेवर चला जाए और आलू का जो कलर है हल्का गोल्डन हो जाए। इसके बाद आप ऊपर से डाल दीजिए धनिया पत्ता, ग्रीन ग्रीन, क्योंकि और भी अच्छा लगेगा हमारा आलू का जो फीलिंग है। और बहुत ही अच्छे से हमारा आलू जो है भुन गया, आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हमारा भुन के आलू का फीलिंग तैयार हुआ है। तो इसी तरीके से आपको भुनना है। अगर चिपचिपा भुनिएगा तो ये जो है बनाने में दिक्कत होगा आपको, अच्छे से हमारा पूरी नहीं बनेगा। उसके बाद आटा की तरह आपको लोई लगा लेना है। कैसे आटा का लोई लगाया जाता है उसके बारे में भी आपको हम बता चुके हैं डिटेल से। उसके बाद एक एक रोटी बेल के साइड में रखते जाएँगे जैसे आप रोटी बेलते हैं। आपको कहिएगा कि रोटी बेलने नहीं आता है तो कोई बात नहीं, थाली या कटोरी ले लीजिए, उसी के साइज का आप गोल रोटी कर लीजिए। उसके बाद इस तरीके से जो आलू का फिलिंग बना के रखे थे वो रखिए, उसके ऊपर से एक और रोटी रखिए और दोनों हाथ से इसको अच्छे से प्रेस कर दीजिए, हल्का सा चकला और बेलन से इसको बेल लीजिए। तो हो गया ना आलू का पराठा बन के रेडी। कितना आसान है, बहुत ही आसान है। अगर आपको रोटी नहीं बनाने आता है तो भी आप ये आलू का पराठा बना सकते हैं और बनाने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगा।
दोनों साइड से हल्का से इसको हम बेल लेंगे ताकि थोड़ा सा लंबा हो जाए। और इसके बाद आपको एक पैन रखना है गर्म होने के लिए। जैसे ही पैन हल्का सा गर्म हो जाएगा, उसके बाद आपको डाल देना है ये जो हम आलू का पराठा बना के रखे थे। और इसको डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए एक साइड से पकने देंगे, उसके बाद दूसरी साइड से इसको पलट देंगे। दूसरी साइड से कब पलटना है? जब इसका हल्का सा कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब। ज़्यादा नहीं, अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर ये जल जाएगा। तो ये देखिए, इसको हम दूसरी साइड से पलट देते हैं। इसका कितना प्यारा सा इसमें कलर आया है। उसके बाद यहाँ पे हम सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देसी घी से और भी ज़्यादा टेस्टी पराठा बनता है, पर हम सरसों का तेल लगा रहे हैं क्योंकि मेरे घर में अक्सर सबको सरसों का तेल ही पसंद आता है। इसके बाद एक साइड से लगाने के बाद फिर दूसरी साइड सरसों का तेल लगा देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे। और ये पराठा इतना मुलायम और सॉफ्ट बनता है ना कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। बिल्कुल हार्ड नहीं बनता है, यकीन नहीं होता तो एक बार बना के देखिए। और जो आपको लगता है ना कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगने वाला आलू का पराठा बनाने में, इसे बनाने में आपको कोई मेहनत नहीं लगेगा, कुछ ही मिनटों में बन के ये तैयार हो जाता है। और आप देख सकते हैं कितना आसानी से ये फूल भी रहा है। इसी तरीके से दोनों दोनों साइड से अच्छे से इसको सेक लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक, क्रंची होने तक। और जो चटनी का वीडियो आप लोग के साथ शेयर किए थे ना टमाटर का, उससे आप बना के इस पराठे को सर्व कर सकते हैं। वो चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है इस पराठे के साथ। तो वो चटनी का वीडियो नहीं देखे हैं तो चैनल पे अपलोड है, जाके देख सकते हैं। और ये देखिए कितना टेस्टी आलू का पराठा हमारा बनके रेडी हो गया और टेस्टी टेस्टी और एमी एमी चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट आपको कौन सा कुकिंग का वीडियो सीखना है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए कितना टेस्टी हमारा आलू का पराठा बना है ना, कितना क्रंची और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट और मुलायम बना है। तो इस तरीके से आलू का पराठा ज़रूर बनाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.